I hope आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे, अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। सो, आज के इस वीडियो में मैं एक बार फिर से लेके आ गई हूँ home decor के आइटम्स। इससे पहले जो मैंने वीडियो शेयर करी थी आप लोगों के साथ, बहुत ज़्यादा आप लोगों ने प्यार दिया, उसके लिए thank you. इस बार भी मैंने बहुत अच्छा सा कलेक्शन क्रिएट करने की कोशिश करी है, वो तो आप लोग ही बताओगे कि अच्छा है या नहीं है। तो चलिए देखते हैं कि आज मैंने क्या क्या मंगाया है, वन बाय वन अनबॉक्स करते हैं। तो गाइज़ ये है वो सभी पार्सल्स जिनके आज की इस वीडियो में मैं अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ। सो रैंडमली मैंने ये प्रोडक्ट उठा लिया है। इसका प्राइस ना गाइज़ मुझे भी याद नहीं होगा क्योंकि मुझे यही नहीं पता कि इसके अंदर क्या है। इसमें सिर्फ कलर्स वगैरह लिखे हैं, ये ऑरेंज कलर में है। तो प्राइस ना स्क्रीन पे आप देख लीजिएगा, करंट प्राइस जो चल रहा होगा, और मैं स्क्रीनशॉट भी लगा दूंगी एडिटिंग करते टाइम। तो सबसे पहले इसको अनबॉक्स करके देखते हैं।
काफ़ी अच्छे से पैक कर रखा है इसको, ये देखिए।
ओके, तो इसके अंदर गाइस ये वास है, ये देखिए कुछ इतना बड़ा वास है ये। मुझे मतलब एक्सपेक्टेड नहीं था कि इतना बड़ा साइज़ आने वाला है, मुझे लगा था कि छोटा सा साइज़ आएगा। और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का भी है, हैवी सा लगने वाला है आपको, और इसमें थोड़ा सा कलर कॉम्बिनेशन आपको मिलेगा। तो यस, वर्थ it लग रहा है मुझे ये। इसका प्राइस मैंने आपको दिखा दिया होगा कि किस प्राइस रेंज में मुझे ये मिल रहा है। फ़ोटो आप मैच करा लीजिएगा, एग्जैक्टली आपको सेम लग रहा है या नहीं। अब हम अनबॉक्सिंग करेंगे गाइस इसकी, और इसके अंदर मुझे पता है कि क्या है, मैंने स्क्रीनशॉट लगा दिया है। ये ना स्टोरेज ऑर्गेनाइज़र है, इसका प्राइस भी मैंने मेंशन कर दिया है। तो मुझे बहुत ज़्यादा प्यारा सा लग रहा था ये, और लग रहा था कि थोड़ा बड़ा सा आएगा, बट यहाँ पे जब मैंने इसको रिसीव किया था तो मुझे थोड़ा सा अच्छा नहीं लगा कि यार साइज़ बहुत ज़्यादा स्मॉल है। बाकी इसकी क्वालिटी देखते हैं अनबॉक्स करके कि कैसा मिलने वाला है। तो ये आपको दो का कॉम्बो मिलने वाला है, ये इसका इस टाइप से है। तो ये हो गया, और इसके ऊपर ये इस तरीके से आप इनको ऐसे decor कर सकते हो, बहुत ज़्यादा प्यारे से लगेंगे। क्वालिटी तो बहुत ज़्यादा अच्छी है, आपने साइज़ भी देख लिया कि आपको कैसा मिलने वाला है। तो यस, इस प्राइस रेंज में तो ऐसा लग रहा है कि ठीक है, वर्थ it है। नेक्स्ट गाइस ये, तो इसको मैं अनबॉक्स करने वाली हूँ क्योंकि मैं खुद कंफ्यूज हूँ कि मैंने ऐसा क्या मंगा लिया है इसमें। ये ना थोड़ा ड्रेस टाइप का लग रहा है, तो home decor में मुझे लगा नहीं था कि मैंने ऐसा कुछ मंगाया है। चलो जल्दी से फटाफट से इसको अनबॉक्स करते हैं।
ओके, तो मैंने फ़ोटो लगा दी है। मैंने ये मंगाया था और मुझे ये कुछ ऐसा मिला है, ये देखिए। ओह my God. तो ये देखिए गाइस, ये कुछ ऐसा आया है। ये ना स्पेशली जैसे आपको walldecor करनी हो या फिर curtains में लगाना हो तो ये देखिए इसमें दिए हुए हैं curtains में लगाने के लिए। और वॉल पे भी आप मतलब इसमें रस्सी वगैरह डाल के अच्छे से इसको decor कर सकते हो। फिर उस पर आप लाइटिंग वगैरह करोगे तो बहुत ज़्यादा अच्छे से हो जाएगा। तो यहाँ पर गाइस मैंने एज अ कर्टेन इनको यूज़ करके दिखा दिया है। बाकी आप इनको कहीं और लगा के बहुत अच्छे अच्छे से लुक क्रिएट कर सकते हो, लाइटिंग वगैरह के साथ बहुत अच्छे लगेंगे।
अब मैं unboxing करने वाली हूँ इस प्रोडक्ट की, तो इसमें भी देखते हैं क्या है। ब्लैक कलर लिखा हुआ है इस पे, तो चलिए अनबॉक्स करके देखते हैं इसको भी।
तो गाइस ये काफ़ी शाइनी डार्क ब्लैक कलर का वास है हैंड की शेप में, जो livingroom स्टडी टेबल वगैरह पे काफ़ी अच्छा सा लुक प्रोवाइड करेगा। सो गाइस नेक्स्ट है ये, अब इसकी unboxing करके देखते हैं। थोड़ा हैवी सा पार्सल लग रहा है ये। ये भी गाइस वास ही है टू के कॉम्बो में। आपने कैक्टस प्लांट देखा होगा ना, थोड़ा उसी की शेप का है। बहुत ही प्यारा सा शाइनी सा कलर आपको इसमें मिलने वाला है। अंडर 400 रुपीज़ में है ये, इस प्राइस रेंज में बहुत ज़्यादा अच्छा सा है। छोटे छोटे दो पार्सल्स बचे हैं, सबसे पहले इनको अनबॉक्स कर देते हैं, बाकी बड़े बड़े पार्सल्स अनबॉक्स करेंगे उसके बाद। सो गाइस ये ना कॉम्बो में मुझे मिल रहे थे 116 रुपीज़ इनका करंट प्राइस है। ये हैंगिंग के लिए ना ऐसे हम decor कर सकते हैं, जो आपके घर में गेस्ट वगैरह आते हैं उस जगह पे आप decor कर सकते हो इसको, जिससे कि बुरी नज़र से ये बचा सके। तो ये मैंने एक ऑर्डर करा, इसके बाद में एक और पार्सल है,
इसके अंदर क्या है इसके अंदर भी देख लेते हैं।
तो स्क्रीनशॉट मैंने लगा दिया है और प्राइस भी आप देख लीजिएगा। सो गाइस ये है
1 2 3 4 5।
तो ये गाइस टोटल 5 माला है, थोड़ी सी छोटी है बट इनकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी आई है। मंदिर में आप इनको decor करोगे ना बिल्कुल परफेक्ट लगेंगी। इनका कलर मस्टर्ड में आया है।
नेक्स्ट इसकी unboxing करेंगे। इस पे व्हाइट कलर लिखा हुआ है, चलिए अनबॉक्स करके देखते हैं।
तो ये गाइस एक हर्ट है, वाइट कलर में मैंने इसको पिक किया है। इसके और भी अदर कलर्स अवेलेबल थे। तो साइज़ इसका आप देखिए कुछ इतना है। तो ये देखिए गाइस, शेप वगैरह तो इसकी बहुत ज़्यादा अच्छी है, कलर भी प्यारा सा है। वॉल हैंगिंग decor के लिए है ये, इसके रिव्यूज़ वगैरह बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे थे, तो मैंने सोचा इसको एक को पहले बाय करना चाहिए। अच्छा लगेगा तो इसके साथ के लिए जैसे एक होता है ना और भी प्यारे प्यारे से कलर्स थे तो वो मैं मंगाऊंगी। इस वाले के अंदर दो प्रोडक्ट एक साथ में आए हैं, एक बेज कलर में है और एक वाइट कलर में है।
एक इसमें ये है और ये दो का सेट है, कॉम्बो है ये।
तो गाइस ये स्टैचू का सेट है, यहाँ पे आप देखिए, और परफेक्ट कलर मुझे रिसीव हुआ है। मैंने यहाँ पे फ़ोटो लगा दी है और प्राइस भी आप लोग देख लीजिए। तो ये भी गाइस ऑफ वाइट कलर में है, जो मैंने अभी आपको कलर दिखाया था ना उसी कलर में मिल जाएगा। ये इसका बड़ा साइज़ है और ये इसमें छोटू साइज़ है इसका। सो, ये देखिए, ये भी बहुत ज़्यादा क्यूट सा है। ये दो का सेट मिल जाएगा आपको। कलर प्यारा सा है रियल में और सुंदर से लगेंगे जहाँ पे भी आप इसको decor करोगे ना, एक अच्छा सा लुक आएगा। प्रीमियम क्वालिटी के हैं ये ये भी और जो अभी मैंने पहले वाला दिखाया था ये भी। तो दोनों चीज़ें मुझे बिल्कुल अच्छी रिसीव हुई हैं और अच्छी सी पैकिंग में आई थी। तो यहाँ पे नेक्स्ट प्रोडक्ट हमारा ये होने वाला है। इसका भी स्क्रीनशॉट मैंने यहाँ पे लगा दिया है, प्राइस आप लोग देख लीजिएगा। ये गाइस कर्टेंस ही हैं, जैसे अभी मैं यूज़ कर रही हूँ आजकल अपने बैकग्राउंड में जो curtains सिल्वर कलर के, वैसे ही ये यहाँ पे मिल जाएंगे आपको। पर ये साइज़ में छोटे हैं, सिर्फ आपको ऊपर ऊपर इसका ये डिज़ाइन देखने के लिए मिलेगा। तो ये कुछ इतने इनका साइज़ आ जाएगा। मेरे ख्याल से यही साइज़ अवेलेबल था वहाँ पे, कुछ इस टाइप से आएगा गाइस। ये देखिए, जैसा आप फोटो देख रहे हो ना, रियल में बहुत ज़्यादा सुंदर से हैं। ये देखिए। नेक्स्ट गाइस ये है जो पहले से थोड़ा सा अनबॉक्स था, आ, ऐसे ही आया था मेरे पास में ये। इसके जो टेप थे ना वो हट गए थे। तो ये देखिए, ये टू का कॉम्बो था, कुछ इस टाइप से है ये। मैंने स्क्रीनशॉट लगा दिया है, ये ऐसे आ जाएगा। और बहुत ही कम प्राइस में मुझे मिल रहा था, तो इसके रिव्यूज़ वगैरह भी अच्छे थे। यहाँ पे ये देखिए, बहुत ही प्यारे से फ्लावर्स का ये कॉम्बो है। कलर आपको सुंदर सा मिल जाएगा और क्वांटिटी भी अच्छी लगाई हुई है फ्लावर्स की। अब गाइस ये थोड़ा सा लंबा सा पार्सल है, ये मैं अनबॉक्स करना चाहती हूँ कि इसके अंदर क्या आया है। इसमें ब्राउन कलर लिखा हुआ है, चलिए देखते हैं इसको अनबॉक्स करके।
ओके।
तो ये गाइस पॉट वगैरह रखने के लिए है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ ऐसी रिसीव हुई है, एग्जैक्टली सेम है जैसा आप फोटो में देख रहे हो। और ये जो वुड है इनकी क्वालिटी मतलब बढ़िया है। इस प्राइस रेंज में गाइस आप ले सकते हो डेफिनेटली। और मैंने इसके साथ के लिए पॉट भी मंगाए हैं, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी, पता नहीं कौन से वाले पार्सल में है। तो अच्छे से इसका लुक दिखाऊंगी लगा के पॉट का ना, जिससे कि आप आइडिया ले लो कि मतलब कैसे लगेंगे ये। इसके अंदर ब्राउन कलर लिखा हुआ है, बाकी देखते हैं। तो ये ना गाइस रियल मेटल की नाव बनी हुई है और हैवी भी है home decor के पर्पस से। ये देखिए जैसा आप फोटो में देख रहे हो एग्जैक्टली आपके पास में आने वाली है। प्राइस भी आपने देख लिया होगा इसका। इसके अंदर ना गाइस आपको एक जगह मिल जाएगी जहाँ पे आप कोई भी सामान रख सकते हो, जैसे कि आपको अगर मेकअप ब्रशेस वगैरह रखने हैं या फिर आपको स्टडी टेबल पे रखना है तो आप यहाँ पे पेन वगैरह रख सकते हो। तो इसमें मतलब, अ, मल्टीपल आप इसको यूज़ कर सकते हो, decor भी हो जाएगा और आप इसमें अपना सामान भी लगा सकते हो। तो उस टाइप से ये मिलने वाला है।
Small elephant grey size free multi. तो ये एलिफेंट्स है गाइस, मैंने स्क्रीनशॉट लगा दिया है। कुछ ऐसे लग रहे थे मुझे, home decor के ही है ये भी। तो जल्दी से इसको भी अनबॉक्स करके देखते हैं।
पैकिंग इन सबकी अच्छी आई है जिससे कि टूटे ना। ये सबसे छोटा एलिफेंट है, ये देखिए भारी सा है और क्वालिटी भी अच्छी लग रही है इसकी। थोड़ा सा स्काई ब्लू कलर है ना, उसमें है ये। ये दोनों एलिफेंट आपको सेम साइज के मिल जाएंगे। और ये आ जाता है सबसे बड़ा एलिफेंट। तो ये गाइस आपको सेम कलर में बड़ा वाला एलिफेंट मिल जाएगा सिटिंग पोजीशन में। और ये मैंने जैसे फोटो में देखा था तो ये ना, सॉरी, ये ना ऐसे इस तरीके से है, आपको ये ठीक से एडजस्ट करने पड़ेंगे जिससे कि गिरे ना। तो आपको ये ना, अ, थोड़ा देखिए इस टाइप से लगाने पड़ेंगे। तो ऐसे हैं ये। क्वालिटी भी अच्छी है, कोई भी डैमेज वगैरह मुझे रिसीव नहीं हुआ है। थोड़ा सा मैं आपको इसका लुक पास से दिखा देती हूँ जिससे कि आपको आइडिया हो जाए कि रियल में ये आपके पास में कैसा आने वाला है।
इसमें ना वही वाले पॉट्स होंगे जो मैंने ये स्टैंड पे लगाने के लिए आपको दिखाए थे ना, मैंने मंगाए हैं अलग से। देखते हैं कौन से वाले हैं। तो ये देखिए गाइस,
स्क्रीनशॉट मैंने लगा दिया है प्राइस के साथ वाला। मुझे एक अच्छा कॉम्बो लग रहा था इस प्राइस रेंज में, रेटिंग भी बहुत ज़्यादा अच्छी थी। और इसमें एक पिंक कलर है, बाकी आपको अच्छा हाँ वाइट कलर है, मतलब मल्टी कलर में आपको मिलने वाले हैं। तो ये है one two three four five का सेट आपको मिल जाएगा। इसके साथ में आपको ये छोटी छोटी सी प्लेट्स मिल जाएंगी, जिससे कि पानी इधर उधर ना जाए ना, तो ये इस टाइप के सही रहते हैं। मैंने यहाँ पे इसके नीचे भी लगाया हुआ है। ये लास्ट थर्ड पार्सल है हमारा बचा हुआ, तो चलिए इसको भी जल्दी से देख लेते हैं। कहाँ गई मेरी सीजर, कहाँ रख दी? तो गाइस इसमें भी ना आपको पॉट ही मिलने वाले हैं। उसकी शेप में पहले वालों की दिखा देती हूँ आपको फिर से। ये शेप आपको ऐसे मिल जाएगी इन वाले पॉट्स की। और ये मेरे पास में दूसरे आए हैं, जैसा आपने फ़ोटो में देखा होगा ना उस पे लगे हुए थे, तो उससे मैच करे हुए मैंने ये वाले मंगाए थे। आ, मैंने ये आ, किसी और चीज़ के लिए मंगाए थे। आ, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गई कि यही है क्या। साइज़ आपको लगभग देखिए दोनों का सेम ही मिलने वाला है। तो ये कुछ इस शेप में आ जाएंगे, शेप ही अलग है, कलर वगैरह का जो वो है ना आपको सेम ही मिलेगा। ये देखिए इसके अंदर भी साथ में ये दिए हुए हैं नीचे रखने के लिए। तो ये आ गया एक कलर, और one two three four five, ये भी फाइव का सेट ही है। उसमें भी फाइव मिलेंगे, इसमें भी फाइव मिलेंगे, सिर्फ डिज़ाइन आपको चेंज मिलेगा। ये देखिए, तो इसको भी लगा के दिखा देती हूँ। ये कुछ ऐसा लग जाएगा जिससे कि आपको दोनों का आइडिया हो जाए कि इस टाइप के में ना कौन सा वाला ज़्यादा परफेक्ट लगेगा। तो ये देखिए ये कुछ ऐसे आने वाला है। अब मैं आपको अगर सजेस्ट करूं कि आपको इनमें से कौन सा वाला कॉम्बो लेना चाहिए, तो मैं आपको ये वाला सजेस्ट करूंगी। इस वाले की ना सॉफ्ट प्लास्टिक है, ऐसा लगता है कि ऐसे चटक चुटक जाएगा उस टाइप वाला है। और ये जो है ये थोड़ा सा मोटा सा हार्ड से प्लास्टिक में है और क्वालिटी में आपको एकदम से पसंद आ जाएगा। थोड़ा सा मोटा भी है, मतलब हर चीज़ में अच्छा है, लुक भी अच्छा है इसका एज़ कंपेयर टू इससे अगर देखा जाए तो। तो मैं ये सजेस्ट करूँगी फाइनली। सेकंड लास्ट है गाइस ये पार्सल, इसको भी अनबॉक्स करके मैं आपको दिखा देती हूँ। ब्लैक कलर में है ये।
इसका भी मैंने स्क्रीनशॉट लगा दिया है, प्राइस आप देख लीजिए। ये टू का कॉम्बो था, ये भी वास ही है, थोड़े से बड़े हैं ये वास ना, तो ये आप देखिए दोनों का साइज़ सेम ही है। तो इनको ना मैं एडजस्ट करके आपको दिखाती हूँ, इनमें ये चीज़ें दी हुई हैं, ठीक से दिखाती हूँ कि कैसा लुक आपको मिलने वाला है इनका। मेटल में है गाइस ये, और इस पर भी ये प्रिंट किया हुआ है, मेटल में ही है ये भी। और अंदर से आप लुक देख लीजिए इसका। अच्छा, मैं मैंने सोचा कि ये भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये मैंने तीन का कॉम्बो मंगाया था। ये बैंगल्स के लिए स्टोरेज ऑर्गेनाइज़र आप बोल सकते हो, बैंगल्स के लिए मंगाया था मैंने, ये बैंगल्स के लिए मंगाया था। हमने बहुत सुंदर सुंदर से बैंगल्स वगैरह ख़रीद के तो रखते हैं, बट हम उनको मेंटेन नहीं कर पाते, टूट जाते हैं इधर उधर रख के। तो इसलिए मैंने इनको बाय किया है कि वो अच्छे से सेफ़ रहें और एकदम से मिल भी जाएँ, ट्रांसपेरेंट हैं तो। तो ये है गाइज़ एक, और एक मैंने एक और ऑर्गेनाइज़र मंगाया था, सेम लिपस्टिक वगैरह और जो हमारे ब्रशेज़ वगैरह होते हैं उनको रखने के लिए। ये देखिए, तो ये बहुत ही प्यारी सी अच्छी सी क्वालिटी में मुझे रिसीव हुआ है, जैसे कि कांच का होता है ना उस टाइप में है, हैवी भी है, बट मुझे पता है प्लास्टिक है ये, थोड़ी हैवी वाली प्लास्टिक है और शाइनी सी है, तो बहुत ज़्यादा प्यारी सी लगती है और एक ना प्रीमियम क्वालिटी वाला लुक आता है इसको देख के। मुझे खुद ही एक्सपेक्टेड नहीं था ये कि इतनी ज़्यादा अच्छी सी लगेगी ये रियल में। मैंने हमेशा इसको ऐसे ही वीडियोस रील्स वगैरह में देखा, लोग अनबॉक्स कर रहे हैं, तो मुझे भी इसकी नीड लगी, इसलिए मैंने इसको बाय करने का सोचा था। और लास्ट में ना गाइस ये पार्सल बचेगा, इसमें बड़ा सा मिरर है, एक एक नहीं एक्चुअली दो मिरर है, सेम सेलर से थे ना तो उन्होंने एक साथ ही पैक करके दे दिए। तो मैं इसकी भी अनबॉक्सिंग कर देती हूँ जल्दी से, जिससे कि आपका टाइम वेस्ट ना हो।
तो गाइस उस बड़े से बॉक्स की अनबॉक्सिंग करने के बाद एक तो ये छोटू सा मिरर निकला है जिसकी फोटो मैंने लगा दी है। तो ये गाइस बिल्कुल एग्जैक्टली सेम आया है जैसे मैंने इसे फोटो में देखा था। ये ना रोज गोल्ड कलर में है और बहुत प्यारा सा मिरर है, जैसा आप फोटो में देखते हो वैसे ही आपके पास में आने वाला है। नेक्स्ट है गाइस ये, जिसके लिए मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड थी। इसका भी करंट प्राइस ना वन थाउजेंड समथिंग है। बहुत ही प्यारा सा प्रीमियम क्वालिटी का मिरर आपको ये मिलने वाला है। साइज में भी बिग सा आया है और बहुत हैवी सा भी है। तो क्वालिटी वाइज लुक वाइज इसे देखा जाए ना तो ये एक नेक्स्ट लेवल वाला है, बहुत अच्छा सा है। जिसकी जितनी तारीफ करी जाए ना इसकी उतनी कम ही है। डेफिनेटली आप इसको ले सकते हो इस प्राइस रेंज में। सो गाइस आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching. मिलते हैं मेरी अनदर वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।